गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मेरा नाम Jitender Pioneer है फ्रॉम pioneer academy दिल्ली। आज हम लोग reasoning का एक टॉपिक लेके आए हैं, grouping of figures, यानी आकृतियों का समूहीकरण। ठीक है, इसमें क्या होता है, एक क्वेश्चन में नौ आकृतियां दी हुई होती हैं, ठीक है, उनका हमें ग्रुपिंग करना होता है। ठीक है, तो तीन तीन आकृतियां का ग्रुप बनता है। ठीक है, जैसे हम लोगों ने पहले बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन दिया है, ठीक है, इसको आप देखते हैं और इसके आधार पर तीन तीन आकृतियों के तीन ग्रुप बनाते हैं। ठीक है, इसीलिए इसको कहा जाता है grouping of figures, figures का ग्रुप बनाना। ठीक है, जैसे बच्चों देखते ही पहले हमारा ध्यान किस पे जाता है, सर्कल पे जाता है। ठीक है, ये नौ आकृति है, पर पहले मैं मुझे देखते ही इस पे सर्कल पे ध्यान जाता है। इसका मतलब मुझे समझ में आता है कि भाई जो ग्रुपिंग बन रही है, सर्कल की एक ग्रुपिंग बन रही है, यानी टू, सिक्स और एट जो फिगर है वो सेम आ रही है। ठीक है, एक दूसरी बात क्या होती है, एक तो हार्ड वर्क होता है, एक होता है स्मार्ट वर्क। ठीक है, इन क्वेश्चंस में हमें थोड़ा स्मार्ट वर्क करना पड़ता है। वैसे तो जो जितना भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के क्वेश्चन होते हैं सभी में स्मार्ट वर्क करना चाहिए, ठीक है, बट इसमें एक स्मार्ट वर्क क्या है, जैसे हम लोगों ने पहली आकृति देखी टू सिक्स एट, पहले हम लोग देख लेते हैं टू सिक्स एट किसमें है। टू सिक्स एट इसमें पहली वाली आकृति में नहीं है, पहले वाले ऑप्शन में, तो इसका मतलब इसको क्रॉस कर देते हैं हम लोग। दूसरे में टू सिक्स एट हमें मिल जाता है, ठीक है, तीसरे में देखते हैं टू सिक्स नाइन है, टू सिक्स एट नहीं है, इसको भी हटा देते हैं। आखिरी में देखते हैं टू सिक्स एट नहीं है, इसका मतलब ये हमारा आंसर आया था। That's it, ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता ही नहीं है। ठीक है, वैसे क्या आकृति बनती है देखो, टू सिक्स एट, एक तो ये हमारी ग्रुपिंग बनती है, ठीक है, तीनों में ही सर्कल है। Then आता ट्रायंगल, थ्री फोर और सेवन, ठीक है, थ्री फोर और सेवन, ठीक है। थर्ड जो रह जाता है हमारा वो रहता है फर्स्ट, फिफ्थ और नाइन, ठीक है। ये क्या है हमारा स्क्वायर है, ठीक है, चार भुजाओं से बने हुई आकृति है, चतुर्भुज है, ठीक है। तो सर्कल का एक हो गया, एक ट्रायंगल का हमारा हो जाता है, ठीक है, और दूसरा चतुर्भुज का हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या बनता है बच्चों, वन, फाइव और नाइन, ठीक है। तो ये जो सारी नंबर जो है टू सिक्स एट हमें प्राप्त होता है, वन फाइव नाइन भी और थ्री फोर सेवन भी। ये तो टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है, जहां मैंने पहली वाली चीज समझाई है उसके अकॉर्डिंग आप लोग करेंगे तो हमें एक ही फिगर देखते ही आंसर निकल जाता है, ठीक है। तो विद इन सेकंड्स काम होगा, आप कंप्यूटर पे देखेंगे और तुरंत ही आपका आंसर होगा, समझ रहे बात, ठीक है। अभी देखिए जैसे सेकंड वाला है, इसको देखिए आप थोड़ा बनाने की कोशिश करें, फिर मैं बताता हूं कैसे करना ना। देखिए जरा बच्चों, reasoning में क्या होता है, दो तरह की reasoning होती है, एक वर्बल होती है, एक नॉन वर्बल होती है। वर्बल होता है जिसमें आप आपके पास लिखित में होते हैं, ठीक है, जैसे मान लो हमारा डायरेक्शन वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ब्लड रिलेशन से रिलेटेड है, हमारा सीरीज है, इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो वर्बल में होते हैं, ये नॉन वर्बल में आता है, फिगर से रिलेटेड है। एक क्वेश्चन हर एग्जाम में आता है, चाहे कोई भी एग्जाम हो। चलिए दूसरी वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम लोग, जरा देखिए आप लोग करके देखिए, फिर मैं बताऊंगा आंसर क्या है इसमें। अब तो सिंपली हो जाएगा आप लोगों से।
जल्दी करें थोड़ा, चलिए करते हैं आंसर, देखते हैं क्या आया। आ, देखिए बच्चों, यहां फिगर देखने से जैसे मैंने पिछले वाले क्वेश्चन में बताया, सीधा हमारा सर्कल पे ध्यान जाता है, यहां पे भी सीधा सर्कल पे ध्यान जाता है, वन फाइव और सेवन। एक चीज और देखने वाली है, इसमें देखो तीन Figures हैं, एक तो सर्कल है हमारा, एक हमारा ट्रायंगल है, दूसरा हमारा स्क्वायर है, और सभी जो फिगर है वो तीन तीन भागों में डिवाइडेड है, ठीक है। किसी भी फिगर को ले लें वो तीन तीन भागों में डिवाइडेड है, ठीक है। अब एक बात और आती है इसमें, इसमें क्या है, ये जो फिगर है ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, यानी सभी जो तीनों भाग हैं वो बराबर बराबर भागों में यहां पे विभक्त है, ठीक है, डिवाइडेड है, ठीक है। बट यहां पे क्या है, उस चीज को ध्यान में नहीं रखना, हमने देखना है भाई आ, जैसे सर्कल है तो तीनों सर्कलों को एक जगह ले लेना है, वन फाइव सेवन, यहां मैं लिख लेता हूं भाई, पहले सर्कल को ले लेते हैं वन फाइव सेवन। अब वन फाइव सेवन किसमें बच्चों, ऑप्शन वन में है वन फाइव सेवन, सेकंड में नहीं है, थर्ड में भी नहीं है, फोर्थ में है, ठीक है। तो हमारे पास फर्स्ट और फोर्थ हमारे पास ऑप्शन रह जाता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग लेते हैं ट्रायंगल। ट्रायंगल किसमें है, टू थ्री, टू थ्री और एट में, ठीक है। तो ये तीनों ट्रायंगल है, टू थ्री एट। अब देखो टू थ्री एट इसमें नहीं मिलता हमें, ये ऑप्शन पहले ही हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिए हैं, टू थ्री एट हमें यहां मिल जाता है, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा आंसर ये होता है, हमें थर्ड पार्ट देखने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी देख लेते हैं, इसमें ऑप्शन आ रहा है फोर सिक्स नाइन। अब फोर्थ है हमारा स्क्वायर, फोर सिक्स और नाइन। तो ये बच्चों हमारा आंसर डी पार्ट आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चंस करने हैं, जैसे मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। ये reasoning का पार्ट है और reasoning के पार्ट में दो तरह के होते हैं, एक तो हमारा वर्बल reasoning होता है, एक हमारा नॉन वर्बल होता है, ठीक है। वर्बल reasoning में हमारा आता है डायरेक्शन से रिलेटेड हो गया, ब्लड रिलेशन हो गया, सीरीज हो गया, ओड मैन आउट हो गया, ठीक है। हाँ, तो ये सारी चीजें हमारा वर्बल में, नॉन वर्बल में फिगर से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो एक क्वेश्चन ये जो हमारा है grouping of figures, ठीक है, आकृतियों का समूहीकरण, एक क्वेश्चन हर एग्जाम में आता ही है, ठीक है। तो अगर आप लोग थोड़ा सा समझ जाएंगे इसको, क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से कर लेंगे तो एक नंबर आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है, हमारे आ, हमारे उसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है। चलिए बच्चों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में। Okay, best luck.